हेलो और वेल्कम टू टीवी का पटाका वेल दोस्तो बिग बॉस सीजन सोला का ग्रांट फिनाले अब नजदी का रहा है लेकिन बिग बॉस सीजन पंदरा की विनर रह चुकी तिजस्वी प्रकाश के साथ क्यूं हो रहा है लगातार प्रियंका का कमपारिजन वेल दोस्तो प्रियंका और तिजस्वी के फैंस के बीच में क्यूं हो रही है सबसे बड़ी जंग क्यूं कर रही है लगातार दोनों अलग-अलग सीजन की इस ट्रोफी की दमदार दावेदारों को कमपेर एक जो बिग बॉस पंदरा की विनर रह चुकी है यानि की तिजस्वी प्रकाश और दूसरी बिग बॉस सोला की सबसे दमदार स्ट्रॉंग परस्नालिटी प्रियंका चाहर चौधरी जो की बिग बॉस सीजन सोला की ट्रोफी की तरफ अपने कदम बढ़ाती जा रही है फैंस क्यूं सोशल मीडिया पर जंग कर रहे हैं क्यूं लगातार हो रहा है इन दोनों के बीच कमपारिजन बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से बट बिफोर दाट दिन नॉट फोगेट तो सब्सक् फैंस की जहां वावाही मिली थी तो वहीं उन्हें ट्रोलिंग का सामना भी करना पड़ा था कहा जा रहा था कि हर किसी को उमीद थी कि बिग बॉस 15 का विनर प्रतीक सहेच पाल बनेगा लेकिन लेकिन जब एकता कपूर ने तेजस्वी प्रकाश को नागिन 6 ओफर कर दिया तो ये बात साफ हो गई कि अब एकता की नागिन ही बिग बॉस 15 की विनर बनेगी और इसलिए फैंस को ये सब कुछ स्क्रिप्टिड लगा और काफी ज़्यादा नेजस्वी प्रकाश की ट्रोलिंग होने लगी तो वहीं आपको बता दें बिग बॉस 16 की इस वक्त सबसे द कंदार दावेदार ट्रोफी के लिए प्रियंका चाहर चौधरी को माना जा रहा है और ऐसे में प्रियंका चाहर चौधरी को अभी से ही फैंस विनर कह रहे हैं लेकिन आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही बिग बॉस 15 का फिनाले हुआ था पूरे एक साल पहले ऐसे में वहीं लोग कह रहे हैं कि जहां 15 सीजन का विनर बिल्कुल भी ओडियंस को एकसेप्टेबल नहीं था तो वहीं इस बार 16 सीजन की विनर प्रियंका चाहर चौधरी अभी से ही फैंस की नजरों में सबसे बड़ी बन चुकी है और फैंस ने अभी से ही इसे विनर मान लिया है और इसी वज़ा से दोनों के फैंस आपस में लड़ाई कर रहे हैं आप क्या कहेंगे हमें अपने व्यूस कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करें